Good morning students, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में दक्षिण भारत के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको दक्षिण भारत की जो भौगोलिक स्थिति है उसके बारे में बताएंगे और इसके बाद जो दक्षिण भारत में कौन-कौन से राजवंश हुए और इतिहास विषय से संबंधित कौन-कौन से महत्वपूर्ण राजवंश हुए थे उनके बारे में आपको बताएंगे। तो ये टॉपिक एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, अतः वीडियोस को आप बार-बार देखिएगा, आपको एग्जाम में हेल्प मिलेगी। ठीक है, यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक और शेयर करें। तो चलिए पढ़ते हैं दक्षिण भारत के बारे में संपूर्ण जानकारी। विन्ध्यपर्वत से लेकर सुदूर दक्षिण में स्थित कन्याकुमारी तक का विशाल पठारी प्रदेश सामान्यतः दक्षिण भारत कहा जाता था, कहा जाता है। ठीक है, इसका आकार एक ऐसे त्रिभुज के समान है जिसका आधार विन्ध्यपर्वत, शीर्ष कन्याकुमारी तथा पश्चिमी और पूर्वी घाट दो भुजाएं हैं। पश्चिमी और पूर्वी घाटों को क्रमशः अरब सागर और बंगाल की खाड़ी घेरे हुए है। पश्चिमी घाट अरब सागर के समीप कुंडरवरी दर्रे महाराष्ट्र से प्रारंभ होकर समुद्री मार्गों के समानांतर चलता हुआ कर्नाटक के दक्षिण में नीलगिरी तक फैली है। यह लगभग 1600 किलो, किलोमीटर लंबा तथा एक हज़ार छियासठ से 1220 मीटर ऊंचा है। इसकी मुख्य पहाड़ियाँ त्रिकूट, गोवर्धन, कृष्णगिरि, गोमांत आदि हैं। प्राचीन साहित्य में पश्चिमी घाट के उत्तरी भाग को सह्याद्रि तथा दक्षिणी भाग को मलय पर्वत कहा गया है। पश्चिम की ओर से यह घाट एक विशाल समुद्री दीवार के समान दिखाई देता है। इसे स्थान स्थान पर अनेक दर्रे काटते हुए पठार तथा तटीय भागों के बीच आवागमन का मार्ग प्रशस्त, प्रशस्त करते हैं। ठीक है, तो जो उत्तर में स्थित दो दर्रे हैं वो देखिएगा, थाल घाट दर्रा यह पाँच सौ तिरासी मीटर ऊंचा है और दूसरा दर्रा है भोर घाट, यह 630 मीटर ऊंचा है। इससे लेकर कन्याकुमारी तक फैला है। इसकी औसत चौड़ाई चौंसठ किलोमीटर है। नर्मदा और ताप्ती के मुहाने के समीप यह है 80 किलोमीटर चौड़ा है। इसकी उत्तरी भाग कोंकण तथा दक्षिणी भाग मालाबार कहा जाता है। इसमें कोई बड़ी नदी नहीं है। पश्चिमी घाट में सोपारा, कांडला, भृगुकच्छ जो भड़ोच भी कहलाता है, कल्याण, मरमगांव अर्थात गोवा में है, मंगलोर, कालीकट तथा कोची जैसे प्रसिद्ध बंदरगाह हैं। पश्चिमी तटवर्ती प्रदेश मस, मसाल, मसालों, कहवा, नारियल तथा रबड़ की खेती के लिए प्रसिद्ध है। पूर्वी घाट उड़ीसा के गंजाम ज़िले के महेंद्रगिरी से प्रारंभ होकर बंगाल की खाड़ी के समानांतर चलते हुए तिरुनेलवेली जिसे ज़िले के कुलकाल तक फैला है। रामायण में इस स्थान को भी महेंद्र पर्वत कहा गया है। यह पश्चिमी घाट के समान न तो सपाट है और न ही ऊँचा है। इसकी पर्वतमाला टूटी फूटी तथा नीची है, किंतु इसका मैदानी भाग पश्चिमी घाट के मैदानी भाग की अपेक्षा चौड़ा है। इसकी औसत चौड़ाई 161 से चार किलोमीटर है तथा इसमें महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी नदियों के डेल्टे हैं। इसमें चावल की अच्छी पैदावार होती है। इसके उत्तरी भाग को उत्तरी सरकार तथा दक्षिणी भाग को कोरोमंडल तट कहा जाता है। पर्वतमाला के टूटी फूटी तथा नीची होने के कारण पठार तथा मैदानी भागों में आवागमन के आवागमन में विशेष कठिनाई का सामना नहीं करना पड़ता है। पूर्वी घाट की प्रमुख पहाड़ियाँ श्रीशैल, पुष्पगिरी, वेंकटाद्रि, श्रेषुमुख आदि हैं। यह घाट प्राकृतिक बंदरगाहों के उपयुक्त नहीं है, क्योंकि यहाँ की भूमि दलदल तथा नदियों के मुहानों के सामने की भूमि बालुई है। किंतु जहाँ इस प्रकार की भूमि नहीं है, वहाँ जहाज़ लंगर डाल सकते हैं। इस तट के कुछ प्रसिद्ध बंदरगाह है मसूलीपट्टनम, कोरकई, कावेरीपत्तनम, मद्रास आदि हैं। नीलगिरी की पहाड़ियों में पश्चिमी तथा पूर्वी घाटों का मिलन होता है। नीलगिरी दक्खन के पठार का सबसे ऊँचा पर्वत है, जिसकी सर्वोच्च चोटी दोदा बेटा जो 2637 मीटर ऊँची है। इसके दक्षिण की ओर अन्नामलाई पहाड़ियाँ हैं, जिन्हें पालघाट के दर्रे नीलगिरी से अलग करते हैं। दक्षिण के पठार की औसत ऊंचाई चार सौ सत्तासी से सात सौ बासठ मीटर तथा क्षेत्रफल सात लाख वर्ग किलोमीटर है। दक्षिण के निवासियों के आर्थिक तथा सांस्कृतिक जीवन पर वहाँ की प्रसिद्ध नदियों ने गहरा प्रभाव डाला है। यहाँ की प्रमुख नदियाँ नर्मदा, गोदावरी, कृष्णा, तुंगभद्रा तथा कावेरी हैं। अब देखिएगा नर्मदा नदी। नर्मदा नदी मध्य भारत में सतपुड़ा पहाड़ियों की उत्तरी पूर्वी चोटी पर अमरकंटक पठार से निकलती है तथा यहाँ से पश्चिम की ओर बढ़ती हुई 1312 किलोमीटर की दूरी तय करती हुई कच्छ की खाड़ी में गिरती है। यह नदी उत्तर तथा दक्षिण के बीच विभाजक रेखा के रूप में रही है।
गोदावरी नदी। गोदावरी का स्थान भारत की पवित्र नदियों में है तथा दक्षिण के लोग इसे गंगा अथवा गौतमी गंगा के नाम से जानते हैं। यह महाराष्ट्र के नासिक जिले में त्रिंबक के ब्रह्मगिरी नामक स्थान से निकलकर 1450 किलोमीटर की दूरी तय करती हुई बंगाल की खाड़ी में गिरती है। इसके मार्ग में अनेक सुंदर एवं दर्शनीय स्थल पड़ते हैं। कृष्णा नदी। कृष्णा नदी गोदावरी की अपेक्षा छोटी है। इसकी लंबाई 1280 किलोमीटर है। यह अरब सागर से लगभग 40 मील की दूरी पर महाबालेश्वर के पास से निकलकर पहले दक्षिण की ओर बहती है, उसके बाद कुरुंद ववद से आगे पूर्व की ओर मुड़ती है, मुड़ती हुई दक्षिण महाराष्ट्र, कर्नाटक तथा आंध्र प्रदेश से होती हुई अंत में बंगाल की खाड़ी में समा जाती है। तुंगभद्रा नदी। तुंगभद्रा कृष्णा की मुख्य सहायक नदी है। अन्य सहायक नदियां घाट प्रभा तथा मलप्रभा हैं। तुंगभद्रा कर्नाटक राज्य के श्रृंगेरी पर्वत के अंतर्गत तुंग तथा भद्र नामक दो पर्वतों से निकलने वाली दो नदियों के मिलन से उत्पन्न हुई धारा से बनती है। यह नदी उत्तर पूर्व दिशा में चलती हुई आंध्र के कुर्नूल जिले के समीप कृष्णा नदी से मिल जाती है। कृष्णा तथा तुंगभद्रा नदियों ने तमिल प्रदेश की उत्तरी सांस्कृतिक सीमा का निर्धारण किया है। इसी के दक्षिण स्थित प्रदेश को द्रविड़ देश अथवा तमिल हम कहा गया है। अनेक बार दक्षिणापथ तथा आंध्र के राजाओं ने कृष्णा नदी को पार कर तमिल राज्य में प्रवेश किया। इसी प्रकार तमिल देश के चोल तथा पल्लव शासकों ने भी कृष्णा नदी को पार कर दक्षिण एवं आंध्र प्रदेश के राज्यों को आक्रांत किया। तुंगभद्रा नदी का आर्थिक दृष्टि से भी महत्व रहा है। इस पर बंधे हुए बांध से होयसल राज्य में जलापूर्ति की जाती थी। कावेरी नदी। कावेरी नदी का तमिल वासियों के सांस्कृतिक जीवन में महत्वपूर्ण स्थान है। जिस प्रकार उत्तर के लोग गंगा नदी को पवित्र मानते हैं, तमिल साहित्य में स्थान स्थान पर उसकी पवित्रता के गुणगान करते हुए उसके प्रति स्तुति के भाव प्रकट किए गए हैं। वस्तुतः तमिल संस्कृति का विकास इसी नदी के कांठे में हुआ। इसे पल्लवों की वल्लभा कहा गया है। तो ऐसी कौन सी नदी है जिसे पल्लवों की वल्लभा कहा गया है? वह है कावेरी नदी। यह कर्नाटक के कुर्ग जिले में तलकावेरी के पास ब्रह्मगिरी से निकलती है तथा दक्षिण कर्नाटक एवं तमिलनाडु को अपने जल से सींचती हुई तंजौर जिले में अनेक धाराओं में फूटकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है। यह 760 किलोमीटर लंबी है। कमनी, हेमावती, अकीवती आदि इसकी सहायक नदियां हैं। इनके द्वारा कावेरी नदी सदा जलवती रहती है। सिंचाई के साधन के रूप में इस नदी का सर्वाधिक महत्व था। चोल राजाओं ने इसका भरपूर उपयोग किया। इसी नदी के तट पर कावेरी पत्तनम नामक प्रसिद्ध बंदरगाह था।
दक्षिण की प्रमुख नदियों में गोदावरी, नर्मदा तथा कावेरी को संपूर्ण भारतवासी पवित्र मानते थे। इनकी गणना गंगा, यमुना, सरस्वती तथा सिंधु के साथ करते हुए स्नान के समय इनके आह्वान का विधान था। दक्षिण भारत की प्राकृतिक विशिष्टता ने यहाँ के इतिहास तथा संस्कृति को प्रभावित किया है। इस विशेषता के परिणाम स्वरूप गोदावरी के दक्षिण में एक ऐसी संस्कृति विकसित हुई जो उत्तर की आर्य संस्कृति से भिन्न थी। इसे द्रविड़ संस्कृति नाम दिया जाता है। बहुत समय तक यहाँ आर्य संस्कृति का प्रवेश नहीं हो पाया। कुछ विद्वान भारत में द्रविड़ तत्व का अस्तित्व आर्य तत्व से भी पहले सिद्ध करते हैं। उत्तर पश्चिम में द्रविड़ परिवार की एक भाषा ब्राहुई का पता चलता है। तमिल देश में आर्य संस्कृति का प्रवेश संगम काल के कुछ पूर्व हुआ था। परंपरा के अनुसार ऋषि अगस्त्य ने दक्षिण में आर्य संस्कृति को पहुँचाने का कार्य किया। तो दक्षिण में आर्य संस्कृति को पहुँचाने का कार्य किसने किया? ऋषि अगस्त्य ने। यह निश्चित नहीं है कि द्रविड़ जातियों की उत्पत्ति किस मूल प्रजाति से हुई। उनमें चूँकि विभिन्न रूप रंग वाले लोग हैं, अतः उन्हें विभिन्न प्रभेदों वाली जातियों के सम्मिश्रण से ही उत्पन्न माना जा सकता है। भाषा विज्ञान के आधार पर द्रविड़ जाति में सम भूमध्य सागरीय मानव प्रकार अर्थात प्रोटो मेडिटेरियन के तत्व अधिक पाए जाते हैं। इसके अलावा तमिल देश में आर्मेनियम, आर्मेनाइड तथा केरल में अल्पाइन आर्मेनियम मानव प्रकारों के तत्व भी दृष्टिगोचर होते हैं। दक्षिण में कई भाषाओं का प्रचलन था। आंध्र में तेलुगु तथा तमिल क्षेत्र के पश्चिम में कन्नड़ और मलयालम का बोलबाला था। तमिल भाषा भी बोली जाती थी। इसे संबद्ध कुछ अन्य बोलियाँ जैसे कोडगु, कुई और गोंडी आदि का भी द्रविड़ क्षेत्र में प्रचलन था। संस्कृत तथा द्रविड़ भाषा परिवार के अनेक शब्द एक दूसरे से समता रखते हैं। प्रथम वर्ग में मराठी की गणना की जा सकती है, जबकि द्वितीय के अंतर्गत मुंडा, खरिया, जुआंग, सवर, गवद तथा कुर्क को सम्मिलित किया जा सकता है। प्राचीन काल के दक्षिण भारत को दो भागों में विभाजित किया गया। देखिएगा कौन कौन से दो भाग, दक्षिणापथ अथवा दक्खन। तो इस भाग के अंतर्गत उत्तर में नर्मदा नदी से लेकर दक्षिण में तुंगभद्रा, जो कर्नाटक राज्य में नदी तक का संपूर्ण प्रदेश सम्मिलित था। प्राचीन साहित्य में दक्षिणापथ की सीमा दक्षिण में महिषमंडल तक बताई गई है। विस्तृत अर्थ में इस शब्द का प्रयोग विंध्य पर्वत तथा दक्षिणी समुद्र के बीच स्थित विशाल प्रदेश के लिए किया गया है। पेरीप्लस के लेखक ने बेरीगाजा अर्थात भड़ौच से परे प्रदेश को दक्षिणा बेडीज अर्थात दक्षिणापथ कहा है। इस प्रकार विस्तृत अर्थ में तो दक्खन के अंतर्गत संपूर्ण दक्षिण भारत को सम्मिलित कर लिया गया था, किंतु संकुचित अर्थ में दक्षिणापथ की परिधि में सुदूर दक्षिण के तमिल राज्यों की गणना नहीं की गई है। अब देखिएगा दूसरा भाग है सुदूर दक्षिण। इस भाग के अंतर्गत तुंगभद्रा नदी के दक्षिण का समस्त भूभाग सम्मिलित था। इस भाग को द्रविड़ अथवा तमिल देश कहा जाता था। अति प्राचीन काल से यहाँ चोल, चेर तथा पांड्य राज्यों के अस्तित्व का प्रमाण मिलता है। पेरीप्लस में इस भाग को दमिरिका अर्थात दमिलकम कहा गया है। इस तिकोने भूभाग में कृष्णा, तुंगभद्रा, कावेरी तथा उसकी सहायक नदियां बहती हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने दक्षिण भारत की जो भौगोलिक स्थिति है उसके बारे में बेसिक सी जानकारी प्राप्त की है। आगे के वीडियोज में हम आपको जो इतिहास में महत्वपूर्ण राजवंश हुए हैं दक्षिण दक्षिणी भारत के, उसके बारे में वीडियो दिखाएंगे। तो बने रहें यूट्यूब चैनल IndiaOldDays पे।